हेलो दोस्तों, Meer Home Kitchen में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो Meer Home Kitchen में आज बन रहे हैं गर्मा गर्म बहुत ही मज़ेदार से patta gobhi ke pakode. Pakode आपने बहुत तरीके के खाए होंगे, लेकिन एक बार आप ये patta gobhi ke pakode जब खाएंगे तो यकीन मानिए उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो एक बार तो ये पकौड़े ज़रूर बनाने बनते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी। वीडियो अच्छा लगे प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी और बनाना स्टार्ट करते हैं ये पत्ता गोभी के मज़ेदार से पकौड़े। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ एक पत्ता गोभी ली है, फ्रेश पत्ता गोभी है। एक बार आप इसे धुल लीजिए। धुलने के बाद जो ऊपर की लीव्स होती है उसे हम हटाएंगे और हटाने के बाद हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ हमें पत्ता गोभी को थोड़ा सा मोटा मोटा कट करना है। आप देख सकते हैं मैंने इसे थोड़ा सा मोटा मोटा ही रखा है। तो यहाँ पत्ता गोभी के जो पकौड़े हैं बहुत अच्छे बनते हैं जब हम इसे थोड़ा मोटा मोटा कट करते हैं। तो पत्ता गोभी कट चुकी है। इसके बाद मैंने यहाँ एक बड़ा प्याज लिया है। तो मैं यहाँ एक प्याज का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप कम ज़्यादा अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कर सकते हैं। तो इसे भी हम थोड़ा सा मोटा मोटा ही कट करेंगे और मोटा मोटा कट करने के बाद आप इसके लच्छे निकाल लीजिए और इसके बाद हम इसे पत्ता गोभी में ऐड कर देते हैं। तो यहाँ इन दोनों के पकौड़े बहुत ही ज़्यादा शानदार बनते हैं। पत्ता गोभी और प्याज के पकौड़े जब आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपको बहुत पसंद आएंगे। तो चलिए हमारी पत्ता गोभी और प्याज कट चुकी है। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच नमक डाल देते हैं और नमक डालने के बाद हम इसे थोड़ा सा हल्के हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। नमक डालने के बाद पत्ता गोभी और प्याज है, थोड़ा सा पानी भी रिलीज़ होगा इनसे, तो जितना भी होगा पहले ही हो जाएगा। उसके बाद ही हम इसमें बेसन ऐड करेंगे। तो चलिए अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसे ढक देते हैं पाँच से सात मिनट के लिए और ढककर छोड़ देते हैं। तो यहाँ हमारे पाँच मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं पत्ता गोभी थोड़ी सी सॉफ्ट हो चुकी है और इनसे थोड़ा सा पानी भी रिलीज़ हो चुका है। तो अब हम इसमें बाकी की जो चीज़ें हैं उन्हें ऐड कर लेते हैं। तो इसमें मैंने यहाँ पाँच से छः हरी मिर्ची ली हैं जिन्हें बारीक कट कर लिया है, उन्हें डाल देते हैं। काफ़ी सारा हरा धनिया है जिसे मैंने बारीक कट कर लिया है, उसे डाल देते हैं। और अब हम यहाँ डालेंगे एक चम्मच भर के लाल मिर्ची का पाउडर, बहुत थोड़ा सा गरम मसाला, आधा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर। और यहाँ मैंने थोड़ा सा सूखा मोटा धनिया लिया है जिसे मैंने हाथ से थोड़ा सा क्रश कर लिया है, उसे डाल देते हैं। और एक चम्मच हम भरकर यहाँ डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। थोड़ा सा हम यहाँ बेसन डाल लेते हैं। अभी अभी हमें यहाँ थोड़ा बेसन ऐड करना है। पहले हम इसे मिक्स कर लेते हैं, उसके बाद ही हम देखेंगे इसमें और कितना बेसन लगेगा। तो यहाँ हमें बहुत ज़्यादा बेसन का इस्तेमाल नहीं करना, थोड़ा बेसन लेंगे तभी हमारे पकौड़े बहुत अच्छे बनेंगे। तो चलिए यहाँ मैंने डेढ़ कप बेसन का इस्तेमाल किया है। डेढ़ कप बेसन बहुत अच्छा लगा है इसमें, ना तो बहुत ज़्यादा कम है और ना ही बहुत ज़्यादा है। तो बस यहाँ हमने बेसन को अच्छे से मिक्स कर लिया है।
और अब हम इसमें जो है तेल डाल देते हैं। तो यहाँ मैंने कढ़ाई में तेल बहुत अच्छे से गर्म कर लिया है। इसके बाद मैं यहाँ तेल डाल रही हूँ। तो यहाँ आप चार से पाँच चम्मच आराम से तेल डाल सकते हैं। इससे हमारे पकोड़े जो है बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। इसमें अब ना तो हमें चावल का आटा डालने की ज़रूरत है, ना इसमें हम सूजी डालेंगे और ना ही हम इसमें बेकिंग पाउडर डालेंगे। अब हम इसमें कोई चीज़ ऐड नहीं करेंगे। ये तेल ही हमारे पकौड़ों को बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनाएगा और बहुत ही ज़्यादा मज़े की भी। तो बस आपको तेल डालने की ज़रूरत है। गरम-गरम आप इसमें तेल डाल दीजिए और इसे बहुत अच्छे से एक बार मिक्स कर लीजिए। तो यहाँ आप नमक और मिर्च एक बार चेक ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि पकोड़े थोड़े से चटपटे ही अच्छे लगते हैं। तो यहाँ हमारी सारी चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। पकोड़े बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ आपको बहुत ज़्यादा टाइट हाथ से पकोड़े नहीं बनाने, थोड़े हल्के हल्के हाथ से हमें पकोड़े बनाने हैं। तो गैस की तरफ चलते हैं और गैस पर मैंने पहले से ही तेल चढ़ा के रखा था। तेल बहुत अच्छे से गर्म है। तो अब हम धीरे धीरे एक एक करके पकोड़े डालेंगे। तो यहाँ आपकी कढ़ाई में जितने एक साथ पकोड़े आ सके आप उतने डाल दीजिए, बहुत ज़्यादा भी मत भरिएगा। तो यहाँ पकोड़े डालने के बाद, पकोड़े डालते समय हम गैस का फ्लेम है हाई रखेंगे और डालने के बाद हम गैस का फ्लेम जो है मीडियम टू स्लो गैस पर इन पकौड़ों को तैयार करेंगे, तभी हमारे जो पकौड़े हैं बहुत अच्छे से क्रिस्पी बनेंगे। तो यहाँ हमारे पकौड़े एक साइड से सिक चुके हैं, हम इन्हें टर्न कर देते हैं। तो यहाँ आपको धीरे धीरे इन पकौड़ों को सेकना है और आप देख सकते हैं कि पकौड़े बहुत अच्छे से सिक चुके हैं और अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। तो यहाँ हमारा एक बैच बनकर तैयार हो चुका है। आप इसका कलर देख सकते हैं और बहुत अच्छे से अंदर तक सिके हैं। तो आप इसी तरीके से पकौड़े बनाइए और गर्मा गर्म पकौड़ों का लुत्फ़ उठाइए। तो चलिए इन्हें हम निकाल लेते हैं और बाकी के जो पकौड़े हैं इसी तरीके से हम उन्हें भी फ्राई करेंगे। तो चलिए अब हम इन्हें अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। तो चलिए वापस से हम कढ़ाई में और पकौड़े डाल देते हैं। तो यहाँ हमें गैस का फ्लेम शुरू में हाई रखना है, उसके बाद हमें गैस का फ्लेम लो टू मीडियम पर ही इन पकौड़ों को फ्राई करना है, तभी ये अच्छे से क्रिस्पी होंगे। एक साथ बिल्कुल भी बहुत सारे पकौड़े ना डालें और बहुत ज़्यादा कम भी ना डालें, इतना डाल दीजिए जितना आपकी कढ़ाई में आ सके। और इतना डालिए, ऐसा भी नहीं कि कढ़ाई में तो बहुत सारे आ जाएंगे, इतने डालिए ताकि वो बहुत अच्छे से सिक सके। तो चलिए पकौड़े हमने डाल दिए हैं, इन्हें अब हम थोड़ा सा टाइट होने देते हैं, उसके बाद ही हम इन्हें टर्न करेंगे। तो चलिए इन्हें इनकी पलटी कर देते हैं और पलटी करने के बाद हम इन्हें बढ़िया से स्लो गैस पर या फिर मीडियम गैस पर अच्छे से सेक लेते हैं ताकि ये बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो जाएं। तो चलिए यहाँ हमारे जो पकौड़े हैं वो बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं, आप देख सकते हैं, कलर देख सकते हैं, अच्छे से सिक चुके हैं। तो चलिए अब हम इन्हें भी निकाल लेते हैं और इसी तरीके से हम सारे पकोड़े बनाकर तैयार करेंगे। यहाँ हमारा एक एक पकोड़ा बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बना है और बहुत ही ज़्यादा शानदार बना है और टेस्ट का तो पूछिए ही मत, इतनी ज़्यादा टेस्टी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। एक बार आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, आपको भी बहुत पसंद आएंगे। तो गर्मा गर्म पकौड़ों के साथ गर्मा गर्म मिर्ची भी हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ मैंने कुछ मिर्ची ली है, इन्हें भी हम तेल में फ्राई कर लेते हैं। तो ये मिर्ची जो है पकौड़ों के साथ बहुत टेस्टी लगती है। गर्मा गर्म पकौड़ों के साथ मिर्ची भी फ्राई हो चुकी है। तो चलिए इन्हें भी हम पकौड़ों में शामिल कर देते हैं। तो आप भी पकौड़ों के साथ में मिर्ची ज़रूर से फ्राई कीजिएगा, बहुत अच्छी लगती है।
तो चलिए यहाँ हमारे पत्ता गोभी की गर्मा गर्म पकौड़े तैयार हैं सर्व करने के लिए। तो पत्ता गोभी की सब्जी आपने बहुत बार बनाई होगी, एक बार आप पकौड़े भी बनाकर देखिए, सभी को बहुत पसंद आएंगे। तो पत्ता गोभी के पकौड़ों की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। दोस्तों में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें और
साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं फिर कल इसी तरीके से एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए ढेर सारा एंजॉय कीजिए और मुझे इजाज़त दीजिए। Bye and take care.